तो गाइस हम लोग बस फेरी के लिए जा ही रहे हैं, हम लोगों का फेरी आ गया है। गाइस ये रहा navdeep ghat, बस आ गया। बहुत ज़्यादा भीड़ है गाइस यहाँ पे। यहाँ पे हम लोग फेरी पर चढ़ चुके हैं और हम लोग का फेरी बस पकड़ने से पहले भूख लग रहा था क्योंकि अभी हम लोगों ने नाश्ता किया तो थोड़ा लाल मंदिर है मायापुर की जो iskcon temple है हर एक। फाइनली हम लोग navdeep ghat उतर गए हैं और अभी पता चला कि नवदीप में कम से कम 16 मंदिर है। तो 16 गाइस टोटो पकड़ने के बाद हम लोगों ने टोटो वाले को 20 रुपया दिया और उसने navdeep ghat के पास उतार दिया है। अब हम लोग जा रहे हैं navdeep ghat के पास में और उसके बाद वहाँ से शायद फेरी पकड़ना पड़ेगा। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि कहाँ पे जाना है। जैसा यहाँ के लोगों ने कहा, मैंने पूछा था तो उन्होंने बताया, तो वैसा ही करता हूँ, पहले टिकट कटा लेता हूँ। मेरे ठीक पीछे टिकट काउंटर है, यहाँ से मैं टिकट कटाता हूँ, देखता हूँ कहाँ जाना है क्योंकि मुझे तो पता नहीं है। तो मैं अपने दोस्त के साथ टिकट कटाऊँगा और देखता हूँ कहीं घूमने का जगह होगा तो घूमूंगा, अदरवाइज़ फिर उसके बाद डायरेक्ट कृष्णा नगर जाके ट्रेन पकड़ लूँगा। मेरे ठीक पीछे यहाँ टिकट काउंटर है। पकड़ने से पहले भूख लग रहा था क्योंकि अभी हम लोगों ने नाश्ता किया तो थोड़ा कुछ खाने का मन किया हल्का। तो यहाँ पे अमरूद का कुछ ऐसा चटपटा चीज़ बन रहा है तो हम लोग खाएंगे, भाई साहब बना रहे हैं। हम लोग ठीक फेरी घाट के यानी लॉन्च के सामने खड़े हैं। यहाँ से टिकट काउंटर, यहाँ से टिकट कटाऊंगा। ये है टिकट काउंटर। फेरी के लाइन में लगे हुए हैं, देख सकते हैं कितना लंबा लाइन है। तो गाइस हम लोग बस फेरी के लिए जा ही रहे हैं, हम लोगों का फेरी आ गया है और सभी लोग फेरी पर चढ़ रहे हैं। इस बार 8 रुपये का टिकट लिया है, अगले बार 2 रुपये लिया था। इस बार हम लोग का जो फेरी है बहुत ही बड़ा है तो 8 रुपये का एक टिकट पड़ा, 2 टिकट यानी मेरा और मेरे दोस्त का 16 रुपये का पड़ा है। तो फेरी पर चढ़ते बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। गाइस ये रहा navdeep ghat, यहाँ से अब कहाँ जाएंगे मुझे भी नहीं पता है। तो हमारा फेरी यहाँ सामने खड़ा है, देख सकते हैं बहुत बड़ी यानी बहुत लंबी चौड़ी नदी है। सब लोग यहाँ पे चढ़ रहे हैं। आजा आजा मंदिर, बहुत ज़्यादा भीड़ है यहाँ पर, चढ़ते हैं हम लोग। हाँ बस आ गया, बहुत ज़्यादा भीड़ है गाइस यहाँ पे। यहाँ पे हम लोग फेरी पर चढ़ चुके हैं और हम लोग का फेरी बस स्टार्ट होने वाला है। हम लोग नाव के यानी जो हम लोग का फेरी है उसके ठीक सामने खड़े हैं, यहाँ लोग अभी आ रहे हैं। तो हम लोग फेरी के एकदम ठीक इंजन के सामने खड़े हुए हैं। यहाँ से हम लोग का फेरी स्टार्ट होगा और मोबाइल सही से पकड़ना पड़ेगा क्योंकि पानी है ठीक नीचे। मेरे पास तो गिम्बल है नहीं, मैं मोबाइल को ही पकड़ के ब्लॉग बनाता हूँ। तो यहाँ पे बस फेरी स्टार्ट होगा, सब लोग चढ़ चुके हैं और यहाँ हॉर्न बज रही है, बस स्टार्ट होने वाला है हम लोग का फेरी।
तो गाइस हम लोग का फेरी यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। अब हम लोग navdeep ghat के लिए जा रहे हैं। पता नहीं मुझे कहाँ जाना है, बस जा रहा हूँ जहाँ तक मुझे सब लोगों ने बताया था टिकट कटा लो, तो मैंने कटाया। और यहाँ पे देख सकते हैं ठीक मेरे पीछे इतनी बड़ी नदी है और यहाँ पे फेरी चल रहा है। ठीक इंजन के सामने खड़ा हुआ हूँ, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर। एक खासियत मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर दो नदी मिलता है। एक आप देख सकते हो पानी का कलर देख सकते हो आप, दोनों का डिफरेंट है। मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे दो नदी मिलता है, दोनों का पानी का जो कलर है डिफरेंट। यहाँ पे आपस में दो नदी मिलती है, आप देख सकते हो इस पानी का कलर कैसा है और वहाँ पे आप देखो उस पानी का कलर कैसा है, बहुत ही डिफरेंट है। तो इस जगह पर जो है दो नदी आपस में एक दूसरे से मिलती है। शायद मेरी आवाज़ आपको आए ना आए क्योंकि इंजन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है यहाँ पर। और वो रहा iskcon temple, देख सकते हैं यहाँ से इस्कॉन का गुम्बद दिख रहा है, बहुत ही बड़ा iskcon temple.
इन सब के बाद जो बंगाल में है, ये बंगाल का प्रख्यात है।
फाइनली हम लोग navdeep ghat उतर गए हैं और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे पब्लिक है, श्रद्धालु बहुत ही ज़्यादा आए हुए हैं, तो बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। हम लोग बाहर निकल रहे हैं। navdeep ghat से निकलने के बाद देखते हैं हम लोग को कहाँ जाना है। कुछ लोगों ने बताया कि आप यहाँ पे घूम सकते हैं, कुछ जगहें हैं, तो देखते हैं। मुझे तो पता नहीं है कि जगह कहाँ से, मैं यहाँ के लोकल से पूछ पूछ के जाऊँगा घूमने के लिए। अभी पता चला कि नवद्वीप में कम से कम 16 मंदिर है, तो 16 मंदिर घूमना पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि हम लोग के पास टाइम बहुत कम है और हम लोग बस अब घर के लिए निकलेंगे। मुझे लगा कि नवद्वीप में कुछ ऐसी एक दो जगहें होंगी जहाँ पे मैं घूम सकता हूँ, लेकिन पता चला कि यहाँ पर आपको 16 मंदिरें मिलेंगे जहाँ पे आपको घूमना है तो आप घूम सकते हैं। तो हम लोगों ने सोचा कि चलो आप सभी को बता देता हूँ, अगर आप आते हो यहाँ घूमने के लिए तो आप घूम सकते हो। हम लोगों के पास टाइम नहीं है क्योंकि हम लोगों को अब घर निकलना है, तो इसलिए थोड़ा लेट है, तो टाइम की कमी के चलते हम लोग यहीं पर इस ब्लॉग को ख़त्म करते हैं। तो फ़िलहाल नवद्वीप में हूँ और मैंने टिकट कटा लिया फेरी का, यानी अपने जो नाव चलता है उसका टिकट मैंने कटा लिया, 2 रुपये लिया है। तो अब हम लोग यहाँ से जाएंगे माया घाट, mayapur घाट, उसके बाद वहाँ से हम लोग ऑटो पकड़ के फिर कृष्णा नगर स्टेशन जाएंगे और उसके बाद वहाँ से ट्रेन हम लोगों की है, ट्रेन देखना पड़ेगा कि कितने बजे की ट्रेन है। फिर उसके बाद हम लोग फाइनली घर जाएंगे। पहले ट्रेन पकड़ना पड़ेगा, लोकल ट्रेन। टाइमिंग तो पता नहीं है कि लोकल ट्रेन का जो टाइमिंग है वो तो मुझे पता नहीं है कि कब जाएगा। तो बस अभी नाव का वेट कर रहा हूँ, शायद हम लोगों का नाव यहाँ पे लग चुका है और यहाँ पे पहले से ही मेरा दोस्त नाव पे चढ़ चुका है अकेला और ब्लॉग बना रहा है, मैं पीछे रह गया हूँ। तो ये है navdeep ghat, यहाँ पे आप आओगे तो आप आ सकते हो, 16 मंदिर देख सकते हो। और हर बार की तरह iskcon मंदिर mayapur से हर जगह पर आपको कहीं ना कहीं उसकी गुंबद जो है आपको दिख जाएगी। आप देख सकते हो कितनी सुंदर लग रही है दूर से देखने में और कितनी विशाल मंदिर है mayapur की जो iskcon temple है, हरे कृष्णा टेम्पल। देख सकते हैं नाव पे सिर्फ मैं और मेरा दोस्त हूँ। धीरे धीरे लोग अब आ रहे हैं और ठीक पूरे मेरे पीछे नदी है, बहुत ही बड़ी नदी है और यहाँ पर शायद दो नदी एक साथ मिलती है। अभी मैंने दिखाया आपको। बहुत ही अच्छा लगा ये ट्रिप करके, mayapur का ट्रिप करके। तो अगर आप अपने फैमिली के साथ आना चाहते हो आ सकते हो, क्योंकि ये फैमिली ट्रिप यहाँ पे बहुत ही अच्छी होगी और यहाँ पे आने के बाद एक अलग ही सुकून मिलता है फैमिली के साथ। खासकर फैमिली के साथ आओ तो बहुत ही मज़ा आएगा। और ख़ासकर iskcon temple जो कि मेरे ठीक पीछे आप उसकी गुंबद आपको दिख ही रही होगी, तो आप आ सकते हो। तो गाइज़ ये ब्लॉग यहीं पर मैं ख़त्म करता हूँ और फिर से अब मेरा 2 तारीख को जो ब्लॉग आएगा, 2 तारीख को ब्लॉग नहीं आएगा एक्चुअली, मैं 2 तारीख को अयोध्या जा रहा हूँ। मेरा प्लान हो चुका है अपने दोस्त के साथ अयोध्या का ट्रिप आएगा। तो आप अगर इस चैनल में नए हो, अगर आप कोई मेरा नया भाई लोग इस चैनल में आया है तो आप चैनल को फ़ौरन ही सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी मज़ेदार और बहुत ही अच्छी अच्छी जगहें मैं जाकर मैं ब्लॉग बनाते रहता हूँ। तो आप चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। और इस वीडियो को यानी मेरे जितने भी mayapur की ब्लॉग्स हैं सबको अपने उन मेंबर्स के साथ शेयर करो जो स्पिरिचुअल यानी जो आध्यात्मिक चीज़ों को देखना पसंद करते हैं और मंदिर और बहुत अच्छी अच्छी जगहें देखना पसंद करते हैं। तो मिलते हैं फिर एक नई ब्लॉग के साथ, एक नई जगह के साथ। तो तब तक के लिए tata, bye bye, take care, Hare Krishna.